गर्मी है काफी। मीडिया वाले लोग कहेंगे देखो देखो इंडिया गठबंधन गरीबों की आदत बिगाड़ रहा है। हम उनसे कहेंगे ज्यादा बोला तो दुगना कर देंगे। गर्मी है काफी।
इन दिनों पूरे उत्तर भारत में भीषण गर्मी अपना प्रकोप दिखा रही है। इससे आम लोग तो परेशान हैं ही, इसके साथ ही चुनाव प्रचार में जुटे नेताओं का भी काफी बुरा हाल है। इस प्रचंड गर्मी का असर अब राहुल गांधी पर भी दिखने लगा है, जिससे वह मीडिया को गरियाते हुए नजर आ रहे हैं। वह मीडिया को Narendra Modi का चमचा बता रहे हैं। राहुल गांधी का कहना है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi बायोलॉजिकल नहीं है, उन्हें परमात्मा ने भेजा है। वह ऊपर से टपक कर हिंदुस्तान में आए हैं। गर्मी से परेशान राहुल गांधी ने अपने भाषण के दौरान दिमाग को ठंडा करने के लिए एक पानी की बोतल अपने सिर पर उड़ेल ली, लेकिन एक बोतल पानी से उनका दिमाग ठंडा होने की बजाय और भी गर्म हो गया, जिससे वह मंच से बेतुकी बयानबाजी करते रहे और लोग उनके भाषण सुनकर हंसते हुए तालियां बजाते हुए नजर आए। भीषण गर्मी से हाहाकार मचा हुआ है। तापमान पर 50 डिग्री के पार जाने को तैयार है। इस प्रचंड गर्मी से लोकसभा चुनाव के प्रचार में जुटे नेताओं का भी बुरा हाल बना हुआ है। चुनाव प्रचार के दौरान बड़े-बड़े नेताओं का पसीना निकल रहा है। इसका एक नज़ारा यूपी के Deoria में Congress नेता राहुल गांधी की रैली में नजर आया, जब राहुल गांधी ने गर्मी से बचने के लिए गजब का तरीका निकाला। उन्होंने अपनी से भरी एक बोतल अपने सिर पर उड़ेल ली, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। दरअसल राहुल गांधी यहां एक रैली को संबोधित कर रहे थे। भाषण देते देते राहुल गांधी पानी पीने लगे और फिर अपना दिमाग ठंडा करने के लिए उन्होंने उस पानी की बोतल को अपने सिर पर उड़ेल लिया, लेकिन एक बोतल पानी से भी उनका दिमाग ठंडा नहीं हो सका। भीषण गर्मी से बौखलाए गांधी ने मीडिया को गरियाते हुए Narendra Modi का चमचा बताया।
पांच जुलाई खटाक खटाखट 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 खटाखट। पांच जुलाई, पांच अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। मीडिया वाले लोग कहेंगे देखो देखो इंडिया गठबंधन गरीबों की आदत बिगाड़ रहा है। हम उनसे कहेंगे ज्यादा बोला तो दुगना कर देंगे। आप लोग अंबानी के हो, अदानी के हो, आप अपना काम करो, आप उनकी शादी दिखाओ, हम अपना काम करेंगे। हमारा काम गरीबों के बैंक का दोनों मैंने अपनी आंखों से देखा है, Congress के कार्यकर्ता दिल लगा के समाजवादी पार्टी का समर्थन कर रहे हैं और समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता पूरे दिल से Congress पार्टी के कार्यकर्ताओं का, Congress पार्टी की अ,
इसके साथ ही उन्होंने कहा कि देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi बायोलॉजिकल नहीं हैं, उन्हें धरती पर परमात्मा ने भेजा है और वह सीधे ऊपर से टपके हैं। वह अंबानी और अडानी की मदद करने के लिए आए हैं। इस सब जाहिर होता है कि राहुल गांधी के दिमाग पर गर्मी छा गई है और वह पगला गए हैं, क्योंकि वह भूल गए हैं कि जिस मीडिया को वह प्रधानमंत्री का चमचा बता रहे हैं, वही मीडिया मनमोहन सिंह की सरकार में इनके लिए अच्छा था। जब उनकी सरकार थी तब इन्होंने मीडिया पर आरोप नहीं लगाया। जब मीडिया ने बेतुके बयानों को दिखाया और लोगों ने इनका मजाक उड़ाते हुए इन्हें पप्पू कहना शुरू कर दिया, जिससे बौखलाकर राहुल गांधी ने मीडिया को गरियाना शुरू कर दिया है। जिस तरह से राहुल गांधी प्रधानमंत्री Narendra Modi को लेकर परमात्मा पर सवाल उठा रहे हैं, उसे स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है कि वह कितनी घटिया राजनीति कर रहे हैं। परमात्मा पर उठाए सवाल से उन्होंने करोड़ों लोगों की आस्था को ठेस पहुंचाने का काम किया है, जिसका परिणाम उन्हें चुनाव में भोगना पड़ सकता है। अगर आपको हमारी ये रिपोर्ट पसंद आई तो हमारे चैनल कालखंड को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम उठाते हैं आपके हक की आवाज़ पुख्ता सबूतों के साथ। जय हिंद, जय भारत।